हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में आपका। तो देखिए, अभी UPSI 2021 का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो आउट हो चुका है, आप भी जानते हैं, देख देख ही लिया होगा, कल सबने बता ही दिया है। तो इसमें मैं पूरा बताऊंगा आपको कैसे मैंने UPSI 2016 वाला जो एग्ज़ाम था, UP police sub inspector 2016 exam, सिर्फ एक महीने की प्रिपरेशन में मैंने कैसे निकाला था, विद प्रूफ भी दिखाऊंगा। ये छोटा सा प्रूफ यहाँ पर आप देख सकते हैं, you are selected for DVPST, और ये मेरा एडमिट कार्ड था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप ये मेरा नाम वगैरह देख सकते हैं। पूरा फुल डिटेल में अच्छे से दिखाऊंगा इसको। आज इस वीडियो में हम पूरी फुल प्रिपरेशन स्ट्रेटजी कैसे पढ़ें, क्या क्या करें, पूरा एग्जाम पैटर्न क्या होता है इसका, क्या क्या आता है, कैसे कैसे पढ़ा जाता है, बुक लिस्ट क्या मैंने फॉलो करनी है और क्या करनी चाहिए, एज क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, O B S, E W S, S C S T certificate का क्या इश्यू है, पूरी डिटेल आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो UTTAR PRADESH POLICE SUBINSPECTOR 2021 जिसको भी भरना है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली वीडियो, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों प्रूफ ही दिखा देते हैं जी, जिनको सिर्फ प्रूफ ही देखना है। तो ये देखिए UPSI 2016 रिजल्ट जब ये मेरे आया था, जब मैंने देखा था तो कुछ ऐसा पॉपअप हुआ था और चेक किया था, तो you are selected for DVPST। और जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जब मैं गया था, मेरा आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं, रोल नंबर भी दिखा देता हूँ क्योंकि लोग बोलने लग जाते हैं फिर फ्रॉड है ये है, रोल नंबर देख लो भाई, रजिस्ट्रेशन नंबर भी देख लो, टाइमिंग भी देख लो, डेट ऑफ एग्ज़ाम और कितने बजे रिपोर्टिंग टाइम था और कहाँ था, ये पूरा मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। तो अब ये प्रूफ दिखा दिया, इसके बाद मैंने कैसे करा था, क्या किया था, वो पूरा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अगर आप सिर्फ प्रूफ देखने आए तो यहाँ के बाद आप छोड़ के जा सकते हैं। अगर आपको काम किया और आपको सच में निकालना है और मैंने कैसे निकाला था उससे आपका कैसे हेल्प हो सकती है वो देखना है तो आगे आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। I hope आप देखने आए। तो यूपी पुलिस 2021 का आया, तो पहले हम वैकेंसी वगैरह देख लेते हैं। तो आप पूरी देखेंगे तो लगभग लगभग 9027 वैकेंसीज हैं इसकी, और, और आगे और भी हैं। तो ये कुछ ऐसे ऐसे हैं, और टोटल जो है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, nine five three four total इतनी वैकेंसीज हैं, जिसमें आप यू आर और E W S, O B C, S C, S T, इनकी वैकेंसीज यहाँ सामने आपको दे रखी हैं, ठीक है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं, ये कल ही रिलीज हुआ है। प्लाटून कमांडर की है, प्लाटून कमांडर की आप ये देख सकते हैं हर एक कैटेगरी की, ठीक है दोस्तों, 194। एक आपको बता दूं, जो 2016 में हमने, मैंने भरा था तब मुझे जहाँ तक याद है 4000 वैकेंसीज आई थी और इस बार साढ़े नौ हज़ार हैं। मुझे याद भी नहीं यूपी में कभी भी, जब जहाँ तक मेरी याददाश्त जा रही है, साढ़े नौ हज़ार वैकेंसीज आई हों सब इंस्पेक्टर की। तो अब उस हिसाब से देखा जाए तो अब तक की हाईएस्ट वैकेंसीज हैं, तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बट आगे बताते हैं और आगे क्या कैसे। तो जो इसकी और भी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने कोई भी, अगर ये प्लाटून कमांडर की बात करूँ या पीएससी के पद की बात करूँ तो देखिए कोई भी किसी भी यूनिवर्सिटी से कुछ भी आपने किया हो, किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक या उसकी हो, ठीक है। अगर आपने अग्निशमन द्वितीय फायर डिपार्टमेंट का है तो उसमें फिर साइंस में मांगी है सिर्फ उसके लिए, उसकी बहुत कम वैकेंसीज हैं, तो सोचने की कोई बात नहीं। इसके अलावा कुछ और भी हैं ये कुछ एन I L T की, इनकी अलग अलग अगर आप कहीं की हैं तो ये आपको अब ज़्यादा सम्मान दे देंगे बस, और कुछ नहीं है। ठीक है दोस्तों, जो एज है, एज की बात आते हैं क्योंकि एज का बहुत बड़ा क्राइटेरिया होता है। तो एज में आप देखेंगे तो एक सात दो हज़ार इक्कीस को 21 वर्ष मिनिमम होनी चाहिए और 28 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब एक सात दो नाइनटीन नाइन्टी थ्री, इससे पहले कि आप बॉर्न नहीं होने चाहिए। अगर आप अदर स्टेट के भी हैं और आप यूपी का भरना चाह रहे हैं तो आप देख लीजिएगा एक सात नाइनटीन नाइन्टी थ्री से आपका पहले डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए और एक सात दो हज़ार के बाद का नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये ज़रूर ध्यान देख लीजिए भरने से पहले। ठीक है, आगे और बढ़ते हैं और डिटेल बता देता हूँ। अगर इसके अलावा अगर यूपी के ही हैं तो आप जानते हैं S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस, इनकी ये दे रखी है कितना कितना परसेंट इनको मिलेगा रिजर्वेशन। और जो एज में छूट मिलेगी उनमें इतनी इतनी इनकी दे रखी है। ई डब्ल्यू एस के लिए कोई छूट नहीं मिलेगी, E W S U R की कोई नहीं है, वो अट्ठाईस ही है, वो एक सात नाइन्टी थ्री से पहले के नहीं होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो उसका सर्टिफिकेट वगैरह की भी दे रखी है उन्होंने, आप देख सकते हैं यहाँ पर तीस चार दो हज़ार इक्कीस को हर हालत में जाति प्रमाण पत्र तीस चार दो हज़ार इक्कीस तक होना चाहिए, इससे पहले का होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, और एक अप्रैल 2020 के बाद का होना चाहिए, एक अप्रैल 2020 के बाद का और तीस चार दो हज़ार इक्कीस से पहले का आपका ओबीसी और ये जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मतलब कास्ट सर्टिफिकेट। ठीक है दोस्तों, यही ध्यान रखने वाली बात है। अगर ई डब्ल्यू एस के सर्टिफिकेट की बात करूँ, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रखने वाली बात है, तो ये भी तीस चार जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, तीस चार उससे पहले का होना चाहिए। ठीक है, जिसमें आप ये देख सकते हैं एक अप्रैल 2020 के उसके बाद का हो और इससे पहले का हो। ठीक है, आई होप आपको इससे क्लियर हो गया होगा। आगे और काम की बात करते हैं, जो इसमें हाइट स्टैंडर्ड्स और वो सब मांगे हैं। हाइट 168 सेंटीमीटर मांगी गई है, लेकिन अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी उनके लिए 160 सेंटीमीटर मांगी गई है। ठीक है, ओबीसी, यूआर, ईडब्ल्यूएस, एससी सबके लिए 168 सेंटीमीटर इनके लिए, और चेस्ट का आप देख सकते हैं 77 और ये चार फलाना होता है। और फीमेल्स के लिए 152 सेंटीमीटर, और अगर आप एसटी हैं, शेड्यूल ट्राइब हैं, तो 147 सेंटीमीटर। आई होप ये इतना आपको पता चल गया होगा। इसके अलावा अगर फॉर्म भरने की बात करें तो जो फॉर्म भरने की स्टार्ट हो रहा है वो एक अप्रैल से हो रहा है और 30 अप्रैल तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। ठीक है, जो फीस है वो चार सौ रुपये की रखी गई है, सभी अभ्यर्थियों के लिए रखी गई है। ठीक है दोस्तों, आई होप ये काम का हो गया। इसके बाद अगर एग्जाम की बात करें तो इसमें एग्जाम होता है, ऑनलाइन एग्जाम होगा, और उसमें चार सेक्शन आएंगे, हिंदी, मूल विधि, संविधान और सामान्य ज्ञान। इंग्लिश में बताऊं तो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं, सीआरपीसी, कॉन्स्टिट्यूशन और जीके, ये वाला सेक्शन हो गया, और ये हिंदी हो गया, और यहाँ आपकी रीजनिंग हो गई, और ये मैथ हो गया।
ये रीजनिंग और ये मैथ, ठीक है। तो आपका हिंदी, कॉन्स्टिट्यूशन, सीआरपीसी और जीके और ये आपका रीजनिंग और मैथ, ये चार सेक्शन रहेंगे। 400 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, हर एक 100 मार्क्स का। इसमें भी ये एक कैच है, और वो कैच क्या है कि देखिए आपको टोटल दो घंटे का एग्जाम होगा। पहली बात ये क्लियर कर देता हूँ अभी आपको, जैसे दोबारा आप बार बार ना पूछें। दो घंटे का एग्जाम होगा और इसमें हर एक सब्जेक्ट में, ये देखिए हर एक सब्जेक्ट में 35% मार्क्स लाना जरूरी है, हर एक सब्जेक्ट में, ठीक है। इसमें अलग एक से ज़्यादा अगर उसमें हुई तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा। आई होप आपको ये क्लियर हो। हर एक सब्जेक्ट में जो चार सेक्शन है, चारों सेक्शन में थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाना जरूरी है और टोटल फिफ्टी परसेंट मार्क लाने जरूरी हैं। मतलब 400 में से 200 नंबर लाने आपके लिए ज़रूरी हैं, जब भी आप क्वालिफाई कर पाओगे रिटर्न। हमारे टाइम पे भी यही था, ठीक है। तो जिनके भी अगर हर एक सेक्शनल कट ऑफ भी है इसमें 35 मार्क्स का और ओवरऑल कट ऑफ है 200 मार्क्स का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बाद में कमेंट करके पूछो, इसलिए मैं पहले क्लियर कर दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। हमारे टाइम पे इसमें जो बात थी कि हमारे टाइम पे नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, अब यहाँ पे कहीं लिखा नहीं है, और जैसे वो हो इसमें भी नेगेटिव मार्क रहने की कोई चांसेस है नहीं कि नेगेटिव मार्किंग हो, तो इसमें भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इसीलिए इतना हाई रखा है इन्होंने। हमारे टाइम पे भी 2016 वाले में भी नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो इतना दिक्कत नहीं होती। इसके अलावा अगर सिलेबस की बात करें तो देखो इसके सिलेबस आप ये देख सकते हैं, हिंदी, हिंदी में ये अलग अलग चीज़ें आती हैं, देख सकते हैं, रस, छंद, अलंकार और उपसर्ग, अव्यय, जितना भी है, इसकी बुक भी बता दूंगा कहाँ से पढ़ो, सब कुछ पूरी जानकारी दूंगा यहाँ पर। इसके अलावा जो सीआरपीसी, जिसे हिंदी में मूल विधि भी कहते हैं, वो उसमें क्या क्या है ये आप सिलेबस देख सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन का पूरा देख सकते हैं, सामान्य ज्ञान का क्या क्या पूछेंगे, साइंस पूछेंगे, इकोनॉमी पूछेंगे, इंटरनेट भी पूछेंगे, कृषि भी पूछेंगे, सब कुछ पूछ देंगे, ठीक है। इसके अलावा रीजनिंग का देख सकते हैं, मैथ का देख सकते हैं। ये रीजनिंग का यहाँ हो गया, मैथ का यहाँ हो गया, ठीक है दोस्तों। मैथ में आप देख सकते हैं ये आ, नंबर सिस्टम हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, डेसिमल्स हो गए, LCM, HCM, ratio, proportion, discount, ज़्यादातर अर्थमेटिक पोर्शन ये, थोड़ा बहुत मेंसुरेशन वगैरह है, और ज़्यादातर इसमें 90% अर्थमेटिक मैथ ही आता है, ठीक है। तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं, कोई डिफिकल्ट नहीं आता, बहुत नॉर्मल आता है, पूरा बता दूंगा आपको, टेंशन मत लो। ये थोड़ा थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ आपको, थोड़ा आइडिया रहे इसलिए। रीजनिंग बहुत सिंपल सी आती है और कोई दिक्कत नहीं आती, बस एक जो सीरीज वाली आती है उसमें थोड़ा बहुत दिक्कत होती है, बाकी कोई दिक्कत होती नहीं। रीजनिंग और मैथ तो बहुत ईजी आते हैं। बुक्स, बुक्स का देखो, आ, इसमें हिंदी की अगर आपको पढ़नी हो, जो मैं मैंने पढ़ी थी अपने टाइम पे, वो ये आती है सामान्य हिंदी की, और मूल विधि के लिए ये आप पढ़ सकते हो। सीआरपीसी काफ़ी अच्छी बुक है ये, और काफ़ी अच्छा दे रखा है। और आपको प्रीवियस ईयर्स प्रैक्टिस करने हो, पेपर देखने हो, तो ये बुक आती है। इन तीनों बुक्स के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे वैसे। बाकी ये तीनों बुक हैं, हिंदी के लिए ये है, और मूल विधि के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए है, और प्रीवियस ईयर पेपर आप प्रैक्टिस करने हो तो ये है। इसके अलावा जो मैंने पढ़ा था, देखो मैं एसएससी का एस्पिरेंट था, ठीक है, तो मेरे लिए मैथ और रीजनिंग, ये मुझे अलग से कुछ पढ़नी थी नहीं। तो मैं एसएससी की प्रिपरेशन कर रहा था, जो मुझे जानते हैं उनको पता है मैं एसएससी की प्रिपरेशन वगैरह कर रहा था। जब इसका आया, पहले एक तो इसका 2016 में फॉर्म आया था, एग्जाम हुआ इसका 2018 में, ठीक है। दो साल तक हम भूल ही गए थे एग्जाम, इसका फॉर्म भी भरा हमने। 2018 में अचानक एग्जाम आया, एक महीना लगभग पहले मुझे पता चला था, एक महीना मिला था मुझे। एक महीने मैंने सिर्फ ये दो चीज़ पढ़ी, ये और ये। बाकी मैथ इंग्लिश मेरी, मैथ इंग्लिश और ये सब मेरी थी, इंग्लिश इसमें आती नहीं। मैथ और रीजनिंग एसएससी के एस्पिरेंट के लिए इसकी बहुत बच्चों वाली लगेगी, बहुत ना उड़ा देंगे एसएससी के बच्चे इसके मैथ रीजनिंग को। बस आपको थोड़ा ध्यान देनी पड़ेगी हिंदी पे और ये कॉन्स्टिट्यूशन वाला, जीके वाला भी सेक्शन जो एसएससी में पूछते हैं वही ल्यूसेंट ले लेना एक, जीके वाला जो पढ़ ही रहे हैं एसएससी वाले वही सफिशिएंट है बाकी सेक्शन के लिए। बस एसएससी वालों के लिए एक ये मूल विधि पढ़नी है सीआरपीसी और एक ये हिंदी पढ़नी है, बस ये अलग पढ़ना और कुछ भी अलग नहीं पढ़ना आपको। किसी को प्रैक्टिस सेट लगा के देखने हो, ये प्रीवियस ईयर पेपर बुक मंगा लेना, सौ रुपये की इसी आ जाएगी। और इससे पिछले चार पाँच सालों के लगा के देखे जाना, बहुत होंगे वो, मोर देन सफिशिएंट होंगे। 2016 वाला जरूर लगा के देखना क्योंकि वही लास्ट एग्जाम हुआ था, तो थोड़ा आइडिया लग जाएगा आपको, ठीक है। इसका भी लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में अगर लेना हो तो। तो ये बुक फॉलो करी थी जो मैंने अपनी अपनी बता देता हूँ जो मैंने करी और जो आप क्या क्या कर सकते हैं। देखो रीजनिंग की बात करें, एसएससी का बंदा कोई भी एस्पिरेंट है जो प्रिपेयर कर रहा है, वो रीजनिंग के लिए उसको कुछ भी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं, कुछ भी। एक जरूर वो आता है, वो चैन वाली आती है जो जिसमें बैंकिंग में आती है वो, जिसमें ऐसे होता है जैसे A B C one two three और ये करके पूरी एक वो पूरी सीरीज बनती है और उसमें वो कई स्टेप होते हैं, वो फिर एक एक क्वेश्चन ऐसा जरूर आता है UPSI में, तो वो वो देख लेना, वो वाला टॉपिक पढ़ जाना क्योंकि उस पर रीजनिंग का क्वेश्चन आएगा, वो पांच क्वेश्चन सीधे सही होते हैं उससे, ठीक है। और बहुत सिंपल सा आता है, कोई दिक्कत आती नहीं। बाकी जो नॉर्मल सीरीज वगैरह है ना, एसएससी के बच्चे जो सीरीज करते हैं और नॉर्मल वेन डायग्राम और वो सब जो कुछ भी होते हैं वो वही सब कुछ है। बस एक थोड़ा सा एसएससी वाले बच्चों को अलग लगेगा, वो ये लगेगा चैन वाली जो होती है वो बनती है जो। दूसरा मैथ, मैथ एसएससी वाले बच्चों के लिए इससे ज़्यादा इजी मैथ होगा नहीं, एक दो क्वेश्चन तुम्हें लगेंगे, एक दो क्वेश्चन तो यार सब जगह सही हो, ऐसे थोड़ा डिफिकल्ट होते हैं। और एसएससी वाले बच्चे जो 200 है ना आउट ऑफ 400, 200 मार्क्स लाना है, अकेले मैथ के दम पे और रीजनिंग के दम पे ला देते हैं। बाकी में बस क्वालिफाइंग भी कर जाए ना मैथ और रीजनिंग के उस पर ही जो 200 मार्क्स हैं, 200 में से एसएससी वाले कम से कम 180 नंबर ला देते हैं इन्हीं दोनों सेक्शनों में। तो बचता फिर जीके और हिंदी, उसमें थोड़ा सा भी पढ़ के बस क्वालिफाइंग भी आप ला दोगे पैंतीस पैंतीस नंबर, सत्तर नंबर भी तो फिर ढाई सौ आपका हो जाएगा और ढाई सौ पे आपकी सिलेक्शन भी कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। तो इसलिए कह रहा हूँ ये दोनों मैथ रीजनिंग की आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं। हिंदी की ये बुक मैंने बता दी है, हिंदी ये वाली बुक ले लेना और पढ़ लेना।
मैं प्रीवियस ईयर पेपर देख लेना सबसे पहले तो। हिंदी के अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो, कुछ भी नहीं पता हो तो प्रीवियस ईयर पेपर देख लो, पता चल जाएगा कैसे पेपर आते हैं हिंदी में, कैसे सवाल आते हैं। फिर पढ़ने के लिए आप इससे बुक को पढ़ सकते हो, उन्हीं पर्टिकुलर टॉपिक्स को कंट्रोल करने के लिए ये बुक आप फॉलो कर सकते हो। और सीआरपीसी वैसे तो ज़रूरत है नहीं कुछ खास आपको, कुछ आठ दस क्वेश्चन आएंगे, अगर आपको मोटा मोटा पढ़ना हो तो ये पढ़ सकते हो। मैंने ये पढ़ी थी कुछ दिनों, हालांकि मेरे कुछ ऐसा कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बट पढ़ी थी। बाकी कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह आपने पढ़ते ही हो एसएससी वाले, जो भी अमेंडमेंट्स वगैरह हैं, फंडामेंटल राइट्स वगैरह हैं, जो भी रिसोर्सेज वगैरह लेते हैं अलग अलग हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, वही सारे कुछ पूछते हैं। नॉर्मल चीज़ें आती हैं, ऐसे कुछ डरने या हड़बड़ाने वाली बात है नहीं, ठीक है। इसके अलावा तैयारी करते रहिए। आपको कुछ इसके रिगार्डिंग हेल्प चाहिए, देखो जीके वाला सेक्शन मैं करवा भी रहा हूँ आपका, स्टैटिक जीके हर एक स्टेट वाइज में करवा रहा हूँ, और यूपी की भी मैं बहुत जल्दी लेकर आ जाऊँगा, जिसमें पूरा यूपी के हर एक स्टैटिक जीके पूरा सेक्शन मैं पूरा कंप्लीट करा दूंगा। हालांकि इसका एग्जाम जो है अभी नहीं होगा, क्योंकि हमारा 2016 वाला 2018 में हुआ था, मैं गारंटी ले रहा हूँ। अभी देखो ये ये अब और वो उसकी ज्वाइनिंग जाके 2020 में आई है, 2016 वाले एग्जाम की। तो यूपी है भैया, यूपी में चार पाँच साल लगते ही लगते हैं। 2021 का एग्जाम है, देख लेना 2021 में हो जाए पहली स्टेज बड़ी बात होगी, क्योंकि एक अप्रैल से तो आपके फॉर्म ही भरे जा रहे हैं, तीस अप्रैल तक फॉर्म ही भरे जाएंगे, उसके बाद वो लगाएंगे धीरे धीरे, शायद अक्टूबर सितंबर अक्टूबर से पहले मुझे नहीं लग रहा कोई चांस है एग्ज़ाम लेने का। तो देखो आराम से लगे रहो धीरे धीरे, और ऐसा कोई हड़बड़ाने की जरूरत नहीं, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। एसएससी वाले बच्चों को तो कुछ भी स्पेशल पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। बाकी आपको कुछ भी इस के रिगार्डिंग कुछ भी हेल्प चाहिए, कुछ भी सजेशन चाहिए, कुछ भी पूछना है, कोई टिप्स गाइडेंस, आप कमेंट करके बता दीजिए। और किस कोई टॉपिक पे इश्यू आ रहा है तो वो भी बता दीजिएगा, मैं पूरी हेल्प करने के लिए आपके लिए रेडी हूँ, ठीक है दोस्तों। चलो मिलेंगे फिर जल्दी बहुत, बाय बाय, टेक केयर।